नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi. मैं हूं आपके साथ अंकित सिंह। वक्त संसद डायरी का है। संसद के बजट सत्र का दूसरा चरण खत्म हो चुका है। आज संसद के दोनों सदनों यानी कि Rajyasabha और Loksabha की कार्यवाही अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई है। हालांकि विपक्ष आज भी हंगामा करता रहा। विपक्ष महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर लगातार सरकार के खिलाफ हो हल्ला कर रहा था। Rajyasabha में तो आलम यह तक हो गई कि सभापति एम वेंकैया नायडू अपना पारंपरिक संबोधन तक नहीं दे सके। Loksabha की भी कार्यवाही अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी गई। इस सत्र में 27 बैठकें हुईं और सदन की कार्य उत्पादकता एक सौ उनतीस प्रतिशत रही। बजट सत्र की बैठक निर्धारित कार्यक्रम से एक दिन पहले अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी गई। पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत बैठक 8 अप्रैल तक चलनी थी। अब हम आपको Loksabha की कार्यवाही के बारे में बताते हैं। सुबह निचले सदन की कार्यवाही शुरू होने पर Loksabha अध्यक्ष ने कहा कि सत्र के दौरान सदन की बैठक लगभग 177 घंटे 50 मिनट तक चली है। इस दौरान एक सौ बेरासी तारांकित प्रश्नों के उत्तर दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि बजट सत्र के लिए Loksabha की कार्यवाही 31 जनवरी को शुरू हुई, जब राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को केंद्रीय कक्ष में संबोधित किया। बिरला ने बताया कि 2, 3, 4 और 7 फरवरी को राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा हुई और 7 फरवरी को धन्यवाद प्रस्ताव को ध्वनि मत से मंजूरी दे दी गई। इस पर 15 घंटे 13 मिनट तक चर्चा हुई। बिरला ने कहा कि 1 फरवरी को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने वित्त वर्ष 2022-23 का केंद्रीय बजट पेश किया। इस पर 7, 8, 9 और 10 फरवरी को चर्चा हुई थी। निचले सदन ने बजट पर 15 घंटे 35 मिनट तक चर्चा की। सदन में रेल मंत्रालय, सड़क एवं परिवहन मंत्रालय, नागर विमानन मंत्रालय, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय तथा पोत परिवहन मंत्रालय के नियंत्रणाधीन अनुदान की मांगों पर चर्चा हुई और उन्हें पारित किया गया। 24 मार्च को शेष मंत्रालयों की अन्य सभी अनुदानों की मांगों को एक साथ सभा ने मतदान के लिए रखा गया और सभी को एक साथ पारित भी कर दिया गया। अध्यक्ष ने बताया कि सत्र के दौरान 12 विधेयक पुनः स्थापित किए गए और 13 विधेयक पारित हुए। सत्र के दौरान सदन में जम्मू कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र के लिए अनुदान की मांगों और अनुदान की अनुपूरक मांगों को भी पारित किया गया। सत्र के दौरान पारित किए कुछ महत्वपूर्ण विधेयकों में वित्त विधेयक 2022, दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक 2022, सामूहिक संहार के आयुष और उनकी परिदान प्रणाली, विधि विरुद्ध क्रियाकलापों का प्रतिषेध संशोधन विधेयक 2022 तथा दंड प्रक्रिया शिनाख्त विधेयक 2022 शामिल है। उन्होंने ये भी बताया कि सदन में प्रश्नकाल में प्रतिदिन औसत आठ प्रश्नों के उत्तर दिए गए। संसद का बजट सत्र 31 जनवरी को शुरू हुआ था और इसको प्रथम चरण 11 फरवरी तक चला था। प्रथम चरण में केंद्रीय बजट पेश किया गया था। बजट का दूसरा सत्र 14 मार्च को शुरू हुआ था। अब हम आपको राज्यसभा की कार्यवाही के बारे में बताते हैं। कांग्रेस और शिवसेना सहित कुछ अन्य विपक्षी दलों के भारी हंगामे के बीच राज्यसभा की बैठक निर्धारित तिथि से एक दिन पहले ही बृहस्पतिवार को अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी गई। आवश्यक दस्तावेज सदन के पटल पर रखे जाने के बाद सभापति एम वेंकैया नायडू ने सभी सदस्यों को अवगत कराया कि आज बजट सत्र का आखिरी दिन है और वह कार्यवाही स्थगित करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस वजह से वह कोई भी नोटिस स्वीकार नहीं कर सकते हैं। इसी दौरान शिवसेना के सदस्यों ने विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत को बचाने के लिए एकत्रित की गई निधि में कथित अनियमितता को लेकर भारतीय जनता पार्टी के नेता किरीट सोमैया और उनके बेटे नील के खिलाफ मुंबई पुलिस की ओर से दर्ज किए गए धोखाधड़ी का मामला उठाना चाहा। कांग्रेस के सदस्यों ने भी इस मुद्दे पर शिवसेना का साथ दिया। सभापति ने हालांकि सदस्यों को इस मामले को उठाने की अनुमति नहीं दी, लिहाजा विपक्षी सदस्यों का हंगामा आरंभ कर दिया। सभापति ने हंगामा कर रहे सदस्यों से कहा कि वह इस मामले को जहां चाहे उठा सकते हैं, लेकिन सदन में नहीं, क्योंकि उन्होंने अनुमति नहीं दी है। तो ये था आज का संसद डायरी कार्यक्रम। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।